आखिर क्या हुआ कि अभिनेता Sunil Shetty के खिलाफ कानूनी नोटिस भेजा गया? यहाँ बताना चाहेंगे अभिनेता Sunil Shetty जो कि बॉलीवुड की फिल्मों से एक लंबे समय से गायब हैं, उनके खिलाफ एक बॉलीवुड के बड़े निर्माता ने कानूनी नोटिस भेजा है। क्या है पूरा मामला, हम आपको बताते हैं। दरअसल Sunil Shetty की बेटी athiya shetty ने हीरो फिल्म के साथ अपने बॉलीवुड की करियर की शुरुआत की थी और हीरो फिल्म के बाद अथिया का करियर उस हिसाब से आगे नहीं बढ़ पाया जिस हिसाब से लोगों ने उम्मीदें जताई थी। इसी के साथ ही आपको इस बात की भी जानकारी देना चाहेंगे, athiya shetty के साथ ही श्रद्धा कपूर ने भी बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत की थी। आज श्रद्धा का करियर काफी आगे पहुंच चुका है, लेकिन athiya shetty अभी भी गुमनाम बनी हुई हैं। हालांकि athiya shetty के बाद डेब्यू करने वाली स्टार सारा अली खान और तारा सुतरिया इन दिनों काफी ज्यादा लाइमलाइट में बने हुए हैं, लेकिन athiya shetty अभी भी उस मुकाम पर पहुंच नहीं पाई हैं और इस वजह से उनके पापा Sunil Shetty भी काफी ज्यादा परेशान हैं। बताना चाहेंगे अब Sunil Shetty चाहते हैं उनकी बेटी की बतौर लीड एक्टर रिलीज हो रही अगली फिल्म मोतीचूर चकनाचूर सही तरीके से बने और अथिया के रोल पर एडिटिंग के दौरान कैंची ना चले। बताना चाहेंगे अथिया की फिल्म मोतीचूर चकनाचूर के हीरो नवाजुद्दीन सिद्दीकी हैं और उनके खास दोस्त राजेश भाटिया इस फिल्म के निर्माता हैं। राजेश भाटिया और Sunil Shetty के रिश्ते अतीत में काफी अच्छे रहे, लेकिन फिल्म में अथिया के रोल की लंबाई को लेकर दोनों के बीच कई बार विवाद हो चुका है और अब Sunil Shetty के खिलाफ कानूनी नोटिस देकर राजेश भाटिया ने इस विवाद को एक नया मोड़ पर पहुंचा दिया है। बताना चाहेंगे Sunil Shetty बार बार राजेश भाटिया पर athiya shetty के रोल को लेकर फिल्म में दखल दे रहे थे और इसी बात से परेशान होकर राजेश भाटिया ने उनके खिलाफ कानूनी नोटिस भेज दिया है। इसी के साथ ही Sunil Shetty के अगर आने वाली फिल्मों की तरफ नजर डालें तो Sunil Shetty इन दोनों मरकर the lion of Arabian sea को लेकर चर्चाओं में बने हुए हैं और उनकी ये फिल्म डेढ़ सौ करोड़ के बजट पर बन रही है। इस फिल्म की रिलीज डेट सामने नहीं आ पाई है, लेकिन जानकारों का कहना है कि Sunil Shetty की ये फिल्म साल दो हज़ार बीस के मई या जून तक रिलीज हो सकती है।